हेलो एबबबान दिस विश्रेश्चा और हिंद कोच कि आज इस सेशन में हम देखेंगे कि आफ और आफ के बीच का डिफरेंस क्या होता है आफ और आफ दोनों की दोनों होमोफोन का एक पार्थ है और इससे पहले कि हम देखें कि इनके बीच का डिफरेंस क्या होता है आईए देखते हैं कि homophones क्या होते हैं Homophones किनी उन शब्दों को बोला चाता है जिनके उचारण सेम होते हैं पर उनकी spelling और उनका meaning अलग-अलग होता है तो आईए अब देखते हैं कि off और off के बीच के difference क्या होता है First है हमारा word of off basically एक pronoun है और pronoun का use ही होता है कि दो different words के बीच का relationship बताने के लिए तो आईए अब देखते हैं off के दो अलग-अलग type of uses Number one To show belongingness और possessiveness और अगर मैं इसका example दो तो होगा कि The queen of England is a very elegant lady Rani The queen Rani England key England key यहाँ पर आप क्या दिखा रहे हो belongingness आप दिखा रहे हो possessiveness यहाँ पर इसके लिए हम use करते हैं off O-F off और अगर मैं second इसका रिवताऊं कि off का use कहा होता है तो it is to show relation between two people Like अगर मैं इसका example दो two people or two things और अगर मैं इसका example दो तो होगा कि Ajay is a good friend of Ram Ajay Ram का अच्छा दोस्त है हम क्या देख रहे हैं इन दोनों लोगों के बीच का relation देख रहे हैं off से कैसा दोस्त है अच्छा दोस्त है अब आते हैं हम अपने दूस्तरों वर्ड पे off O double F off O double F off basically दोनों फ्रन नाउन और आडवर्व की तरह यूज़ हो सकता है आईए हम देखते हैं कि अब कुछ यूज़स Number one As a state opposite to on off का मीनिंग क्या होता है on का exactly opposite Please turn off the lights lights को बंद कर दो बंद के लिए यूज़ होता है That means on का मतलब क्या होता है चालू करना और off का मीनिंग होता है बंद करना अगर हम second इसके यूज़स पर आज रहें तो होगा As a state of discontinuity I stepped off the train मैं train के उसे उतर गई से उतर गई मैं discontinuity शो कर रहे हूँ कि मैं train में थी और मैं उसे उतर गई और अगर मैं इसका एक और example नहीं तो होगा कि I took a week off from office मैंने एक हफ़ते की छुटी ली office से अगर आपको लगता है कि off के कुछ और uses हमें add करने चाहिए या examples तो आप उन्हें comments में add कर सकते है अगर ये video आपको interesting और informative लगा हो तो प्लीज लाइक, शेर और शब्सक्राइब थैंक यू